तो प्यारे बच्चों, आज हम डिस्कस करेंगे class eight subject math level two का जो आज पेपर हुआ था morning shift का, उसके सॉल्यूशन को। इससे पहले आपके जितने पेपर हुए सबकी official answer key अपलोड है जो स्कूल को आती है। कमेंट में लिंक पेस्ट है, देख सकते हो। मॉर्निंग प्लस इवनिंग दोनों शिफ्ट के स्टूडेंट। तो अभी आप ऐसे देख लो इसका सॉल्यूशन, बाद में official answer key भी प्रोवाइड करूँगा। Okay, section A, question number first, y का मान निकालना है। तो समीकरण क्या है, चार वाई प्लस आठ बराबर दो वाई प्लस छः। वाई को वाई की साइड लो तो चार वाई प्लस दो वाई इधर आएगा माइनस का हो जाएगा, बराबर क्या बच रहा है छः, और नंबर आठ उधर जाएगा माइनस का हो जाएगा। चार वाई में से दो वाई जाएगा दो वाई बराबर छः में से माइनस आठ माइनस दो। तो इधर देख लो वाई बराबर क्या आ जाएगा माइनस दो और इधर बटे में दो कटेगा तो आएगा वाई बराबर माइनस एक। ये आपका आंसर है फर्स्ट का, ठीक है, माइनस एक। ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है, ए माइनस एक। सेकंड क्वेश्चन, निम्न में से न्यून कोण कौन सा है, तो जीरो से नब्बे के बीच में होता है, ए ऑप्शन आ जाएगा तीस, बाकी सब बड़े हैं, ठीक है ना, नब्बे से ऊपर है। फर्स्ट में भी ए, सेकंड में भी ए। अगला question, question number third, y का मान निकालना है, तो ये रैखिक युग्म है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा बीस प्लस वाई बराबर कितने का होगा एक सौ अस्सी के, क्यों रैखिक है, रैखिक युग्म रूल है, ओके। तो y बराबर नंबर को नंबर की साइड भेजोगे एक सौ अस्सी, बीस प्लस का हो जाएगा इधर माइनस का, तो y आपको मिल जाएगा एक सौ साठ, ठीक है, एक सौ साठ आएगा थर्ड में। कौन सा ऑप्शन राइट है, बी। अगला क्वेश्चन देखो ध्यान से, क्वेश्चन नंबर फोर, घातांकीय रूप है, देखो ध्यान से, दो तीन बार है, दो दो बार है, तो पावर जोड़ लो, दो की पावर कितनी होगी तीन दो पाँच, गुणे फिर से ये पाँच की पावर पाँच सेम लिख दिया, और गुणे दस है, इस दस को हम लिख सकते हैं दो गुणे पाँच, ठीक है। अब ध्यान से देखो दो कितनी बार है, इसकी पावर एक है, इसकी पावर एक है, तो दो की पावर छः हो गई टोटल, पाँच एक छः, और फिर गुणे पाँच की पावर भी पाँच एक छः, ठीक है, घाते बराबर है, तो दो और पाँच गुणा कर लो, दो पंचे दस की पावर छः कर दो सेम, ठीक है ना, दस की पावर छः आपका आंसर आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन राइट है, बी ऑप्शन राइट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो इसका अथवा, तो इसमें आपका बी ऑप्शन राइट है। अथवा वाला क्वेश्चन, तीन अंकों की सबसे छोटी पूर्ण वर्ग संख्या कौन सी है, सी ऑप्शन राइट होगा सौ है, क्योंकि दस गुणे दस और दस दाम सौ, बाकी सब इससे बड़े हैं, ठीक है ना, ध्यान रखना, क्लियर है। तो सी ऑप्शन राइट होगा इसमें, इसमें कौन सा अथवा वाले में सी ऑप्शन राइट है। अगला पांचवा क्वेश्चन, माइनस एक को पाँच बार, कितने बार आप लिख लो ध्यान रखना, ठीक है, कितनी बार इसको लिखना है, पाँच बार।
One two three four five, तो आपका आंसर माइनस वन ही आएगा, ठीक है ना, ये आपका आंसर आएगा। एक तो आना है minus minus plus, minus minus plus, फिर प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन बी राइट हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी फाइव में। अगला ऑप्शन नंबर बी राइट है, ठीक है, ध्यान रखना माइनस वन। अथवा देखो इसका, अथवा वाला देखो, दो लिख दिया, इसकी पावर तीन है, भाग का निशान पाँच की पावर तीन है, तो दो भाग पर बटे लगा सकते हैं, पाँच दोनों की पावर सेम है तो हम तीन एक बार ऊपर लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा, बी, बी ऑप्शन राइट है, ठीक है, दो बटे पाँच इसकी पावर तीन, ठीक है, ध्यान रखना, ये बी ऑप्शन राइट होगा। अगला क्वेश्चन सिक्स, इसका गुणनफल कितना है, सिक्स यानी छः पी स्क्वायर गुणे के निशान माइनस बारह क्यू पी। अब देखो छः का बारह से कर लो, माइनस बारह से कितना आ जाएगा, माइनस बहत्तर, पी दो बार है, इसमें पी एक बार है, तो पी कितनी बार हो गया, तीन बार, क्यू एक बार हो गया, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, बहत्तर पी की पावर तीन क्यू, ऑप्शन कौन सा है आपका, बी ऑप्शन राइट है, ठीक है। अगला, अगला क्वेश्चन सेवन, एक बेलन जिसकी त्रिज्या आर, आर कितना दिया है चार, ऊंचाई एच, एच होती है कितना दिया है तीन मीटर, ठीक है। कह रहा है आयतन निकालो, तो आयतन होता है, आयतन का फॉर्मूला होता है, बेलन के आयतन का फॉर्मूला, आयतन बराबर पाई आर स्क्वायर एच, पाई पर पाई रहने दो, आर चार है तो दो बार, चार गुणे चार, एच कितनी बार, एक बार तीन है, गुणा करो चार चौक सोलह, सोलह को तीन से कर लो, कितना आ जाएगा अड़तालीस पाई, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। देख लो कहाँ पर है, ए ऑप्शन राइट हो जाएगा, ठीक है। अगला अथवा वाला क्वेश्चन देखो इसका, तीन हज़ार सेंटीमीटर क्यूब में कितने लीटर हैं, तो इसमें सी ऑप्शन राइट हो जाएगा, तीन लीटर, ठीक है। अगला, तो इसमें आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा अथवा में। अब इसका देखो, आठ एक्स स्क्वायर वाई एवं चालीस वाई में सार्व गुणनखंड है, जो दोनों में कॉमन हो, ठीक है। तो इसमें आपका आ जाएगा, देखो आठ एक्स स्क्वायर वाई को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो गुणे दो, दो दूना चार दूना आठ, एक्स कितनी बार है, दो बार है, एक्स गुणे एक्स, वाई कितनी बार है, वाई एक बार है, लिख दिया। चालीस को हम क्या लिख सकते हैं, दो गुणे दो, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ पंचे चालीस, चालीस का हो गया गुणे वाई एक बार है। अब कॉमन देखो जो दोनों में हो, कलर चेंज करके बता रहा हूँ, एक दो निकला, दो तीन, तो मतलब दो दूना चार दूना आठ ये हो गया गुणा करने पर, और वाई एक बार है दोनों में, आठ वाई, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर कॉमन, ठीक है ना, सार्वगुणन खंड, तो ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। क्लियर है? तो फर्स्ट क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया, बाकी डायरेक्ट ऑप्शन आंसर की मैं दिखा दूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.